हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर एक नई वीडियो में। आप देख रहे हैं वेल्डिंग टेक, मेरा नाम है दीपक। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, काफ़ी दिनों बाद वेल्डर ट्रेड की हम दोबारा से क्लास स्टार्ट करने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस समय आप लगी सभी लोग अपने घर पर होंगे और स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। इसके बाद में हम लोग फिटर की क्लास भी स्टार्ट करेंगे, जिसमें कि आपको बहुत अच्छे MCQ मिलेंगे, जो मैंने खुद अपने हाथों से तैयारी के टाइम जब मैं तैयारी कर रहा था तब मैंने बनाए थे। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन के साथ में, और ये एकदम नई सीरीज़ है, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी। क्वेश्चन नंबर वन है, which of these is not a source of danger in electric arc welding. Correct answer हमारा क्या हो जाएगा? Option number B, ultrasonic waves. Second question देख लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, the welding symbol given below means. नीचे दिए गए वेल्डिंग प्रतीक का अर्थ है। वेल्डिंग प्रतीक आपको एक जो दिखाया गया है डायग्राम में, इसका हमें बताना है कि क्या हमें निर्देशित कर रहा है। ऑप्शन मिल जाते हैं, field weld, goal weld, circle weld या ऑल राउंड वेल्ड। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या निकल के आ जाएगा? वह निकल के आ जाएगा हमारा option number C, all round weld, सभी तरफ वेल्ड। थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, what is the type of groove show in figure given below. नीचे हमें एक चित्र में ग्रुप नाली दिखाई गई है, वह क्या है हमें पहचानना है। ऑप्शंस मिल जाते हैं, बेवल ग्रुप, we group, नोकदार कट या नॉच कट या हाफ we. तो करेक्ट आंसर हमारा क्या निकल के आएगा? वह हमारा हो जाएगा बेवल ग्रुप। बेवल ग्रुप हमें यहाँ पर फिगर में शो किया गया। Option number A is the correct answer. Next question की तरफ चलते हैं। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, the method of striking an electric arc. विद्युत आर्क को काटने के दो तरीके हैं, स्क्रैच और sniff, scratch and tap, strike and scrape या scrape and sniff. Correct answer हमारा क्या हो जाएगा फोर्थ नंबर क्वेश्चन का? स्क्रैच एंड टैपिंग। स्क्रैचिंग और टैपिंग मेथड का हम प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, which of these is not a type of welded joint. इनमें से कौन सा एक वेल्ड जोड़ का प्रकार नहीं है, ये हमें बताना है। ऑप्शंस मिल जाते हैं हमें कोना, टी, बीड या लैब। करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा फिफ्थ नंबर क्वेश्चन का? बीड जो है हमारे कोई वेल्ड जोड़ का प्रकार नहीं है, बीड करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, what is the defect in the welded joint show below. नीचे दिए गए चित्र में वेल्ड जोड़ में क्या त्रुटि हमें बताना है। ऑप्शन मिल जाते हैं क्रैक, क्रेटर, क्रेटर, क्रैक, अंडरकट या लैक ऑफ फ्यूजन। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या निकल के आएगा सिक्स नंबर क्वेश्चन में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं तो हमारा यहाँ पर अंडरकट बन गया, यहाँ पर गड्ढे बन गए वेल्ड बीट के पास में। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, अंडरकट, कम कटा हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेवन्थ नंबर क्वेश्चन रहा आपके सामने और कहा गया है figure, figure below show the three different ways of movement of electric electrode during welding, what is the movement called. नीचे दिए गए चित्र में वेल्डिंग के दौरान इलेक्ट्रोड के चालन के तीन विभिन्न मार्ग दर्शाता है, इस चालन को क्या कहते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हम इलेक्ट्रोड से घुमाकर वेल्डिंग करते हैं तो इसे क्या कहा जाता है, तो आप सभी जानते हैं इसे इलेक्ट्रोड की वीविंग कहा जाता है, weaving of electrode. Correct answer हमारा क्या हो जाएगा, option number A weave is the correct answer. Next question की तरफ चलते हैं। एट्थ नंबर क्वेश्चन रहा आपके सामने, कहा गया है acetylene becomes unstable at pressure more than. Acetylene से खाली, एसिटिलीन खालिस्तान से अधिक दबाव पर अस्थिर हो जाती है। कितने दबाव पर अस्थिर हो जाती है, तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या निकल के आएगा, वह हमारा हो जाएगा fifteen P S I. Next question की तरफ चलते हैं। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है leftward gas welding technique is used for mild steel plate up to thickness of. बाईं ओर गैस वेल्डिंग तकनीक खालिस्तान तक की मोटाई वाली नर्म स्टील प्लेटों के लिए प्रयोग की जाती है। तो लेफ्ट वर्ड वेल्डिंग का प्रयोग हम करते हैं दोस्तों पाँच एम एम तक की मोटाई के लिए, और इससे अधिक के लिए हम करते हैं राइट वर्ड वेल्डिंग का प्रयोग। और दोस्तों जो आप तैयारी कर रहे हैं तो आपसे एक बार बोलना चाहूँगा कि आप सबसे पहले जो भी अपने पास आपके पास थ्योरी की बुक है उसको अच्छे से दो तीन बार पढ़िएगा, तब आपसे हर एक क्वेश्चन बनने लगेगा। उसके बाद आप टेस्ट सीरीज लगाइएगा, तरह तरह के क्वेश्चंस कीजिएगा, तब आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल पर पहुंच जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Tenth number question, in the welding process, in the welding process removal of weld metal and base metal from the opposite side of a welded joint to ensure complete penetration upon welding from the from that side is called. दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है और ये क्वेश्चन एएलपी टेक्नीशियन एग्जाम में पूछा गया था। हमसे पूछा गया है कि हम वेल्डिंग कर रहे हैं, removal of weld metal and base metal from opposite side, opposite side से मेटल हटाना है वेल्ड जॉइंट से, ये कंप्लीट देखने के लिए पेनिट्रेशन पूरा हुआ है कि नहीं, तो इसे हम क्या कहेंगे। ऑप्शंस मिल जाते हैं डी स्लेगिंग, बेवलिंग, बैक गाउजिंग या जॉइंट प्रिपरेशन। तो आप सभी जानते हैं इसका करेक्ट आंसर जो है हमारा वह हो जाएगा टेंथ नंबर क्वेश्चन का option number C, back gouging. Next question की तरफ चलते हैं। In gas cutting too much of Khalistan makes incomplete cut with rough edge. Gas cutting में खालिस्तान अधिक होने से खुरदरे धारे, खुरदरे धार के साथ असंपूर्ण कट देता है। किसके कारण देगा? ऑप्शन मिल जाते हैं गैस प्रेशर, क्लियरेंस या प्री हीटिंग या speed. Correct answer eleven number question का हमारा हो जाएगा स्पीड। अधिक स्पीड के कारण दोस्तों हमारा गैस कटिंग में अधिक स्पीड होने के कारण खुरदरे तथा धार के साथ कट पूरा नहीं बन पाता है, कट अधूरा रह जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। The distance from the work surface of work surface to the top of weld bead is now as. कार्य सतह से वेल्ड बीट के ऊपर तक की दूरी को कहते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आप नोट कर सकते हैं इसको। ऑप्शंस मिल जाते हैं पेनिट्रेशन, रीइंफोर्समेंट, बीड विथ या फिर हैज। करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा हमारा रीइंफोर्समेंट, सुदृढ़ीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Thirteen number question, P Q R means, most important question, इसको भी नोट कर सकते हैं। P Q R stand for, तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा procedure qualification report. Option number B is the correct answer, procedure qualification report. Next question की तरफ चलते हैं। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, when using a fire extinguisher to extinguish a fire it should be. आग बुझाने के लिए अग्निशमक का प्रयोग किया जाता है, यह होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? Point at the base of the fire, आग के आधार की ओर केंद्र होना चाहिए। आग को ठंडा करने के लिए ऊपर तथा नीचे चलाना चाहिए। लपटों के ऊपर केंद्रित होना चाहिए। या ऑप्शन नंबर डी, लपटों से डेढ़ सौ एम एम के भीतर होना चाहिए। करेक्ट आंसर फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का हमारा क्या हो जाएगा? आग के आधार की केंद्र की ओर होना चाहिए, point at the base of the fire. Next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन रहा आपके सामने। The voltage present when the welding machine power switch is in the on position but no welding is taking place is called. जब वेल्डिंग मशीन का पावर स्विच ऑन स्थिति में होता है तब उपस्थित वोल्टेज परंतु कोई वेल्डिंग नहीं हो रही है। वेल्डिंग मशीन चालू है लेकिन वेल्डिंग नहीं हो रही है, उस स्थिति में वोल्टेज हमारा क्या कहलाएगा ये हमें बताना है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन नोट कर सकते हैं। ऑप्शन हम हमें यहाँ मिल जाते हैं open circuit voltage, operating voltage, arc voltage या हाई फ्रिक्वेंसी वोल्टेज। तो आप सभी जानते हैं करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा खुला सर्किट वोल्टेज यानी कि open circuit voltage. Next question की तरफ चलेंगे।
और नेक्स्ट क्वेश्चन रहा आपके सामने सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, कहा गया है rectifiers are noted for their ability to, संशोधक अपनी क्षमता के लिए जाने जाते हैं। रेक्टिफायर्स किस लिए काम किए जाते हैं दोस्तों? तो आप सभी जानते हैं रेक्टिफायर का यूज़ जो है हम वह एसी को डीसी में परिवर्तित करने के लिए करते हैं। तो ऑप्शन हमें कहाँ मिल जाता है, change AC to DC current, change AC to DC current. अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन। और दोस्तों ये क्वेश्चन आपको इसका कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। One should never cut और वेल्ड डायरेक्टली अगेंस्ट, किसी को खालिस्तान के विरुद्ध कभी भी सीधे काटना अथवा वेल्ड नहीं करना चाहिए। कंक्रीट, कास्ट आयरन, कार्य करने का स्थान या अज्वलनशील सतह। तो आपको इसका करेक्ट आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। दोस्तों ये बहुत दिनों बाद का, काफ़ी दिनों बाद में नई वीडियो थी, तो हो सकता है इसमें बहुत सारी मतलब बोलने में मिस्टेक हुई हूँ, तो उम्मीद करता हूँ आप सब इनको इग्नोर करेंगे और क्वेश्चन पर ध्यान देंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो सीरीज़ आपको पसंद आएगी और मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रो-, क्वेश्चन प्रोवाइड कराऊंगा। तो आप अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पीईबी की साइट पर, व्यापम की साइट पर जो है टीओ का भी कैलेंडर आ चुका है, तो आप अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।